और यहां से एक वीडियो वाराल हो रहा है कि कैसे कोई गेट खुलवाने की कोशिश कर kunnen रहा है वीडियो में अश्पताल का एक ब भी विखाई दे रहा है पहले तो गेट नहीं खुलता लेकिन जब कोई चिला कर केहता है कि पुलिस को बुलाना पड़ेगा तो अंदर से गेट खुलता है इसके बाद जब वीडियो बनाने वाले लोग अंदर दाखिल होते हैं तो ऐसा नजारा मुबाइल में कैद होता है जिसे देखकर और एया की जंता ठाहा के लगा रही है और शायद आपको भी हसी आ जाए दर अब आपो आप निकलो बहुत निखलो संगी बहुत निकली अब आप इन्वाल्बेन प्राइवेट देलिवरी एक एक करके इस तखत के नीचे और पूरे कमरे से साथ आशा बहुए निकली और इनकी कारिस्तानी सब के सामने आ गई इन सभी पर आरोप है कि ये उन महिलाओं को सरकारी अस्पताल में टार्गिट बनाती थी जो गर्भवती हैं और एक दर्द रहित डिलीवरी चाहती हैं जानकारी के मताबिक ये सभी ऐसे परिवार को प्राइवेट हॉस्पिटल में जाने और डिलीवरी कराने के नाम पर सुविधाय गिनाती थी साथी साथ गर्भवती महिला को प्राइवेट हस्पताल तक पहुचाती भी थी लगातार मामले की शिकायत मिल रही थी लेकिन कोई ऐसा ठोस सबूत नहीं था जिससे ये आरोप सच साबित हो बिदुना तैसिल के लक्षमी प्राइवेट हस्पिटल से जब सूचना मिली कि यहां पर कुछ आशा बहुएं इकठा हुई हैं तो बस क्या था केंद्र धीक्षक ने यहां च्छापा मारा और उसके बाद जो हुआ सब आपने इस वीडियो में देख लिया है इस बाबत स्वास्ति केंद्र अधीक्षक अविचल पांडे का कहना है कि सभी साथ आशा बहुँँ से इस पश्टी करण मांगा गया है कि आखिर वो अस्पताल में कर गया रही थी एक ऑस्पिटल लें पे प्रिवेट थी ँछापे वर तो एकुछ आशा मेरे की ले सिकी जिसम्मूट है कि अस्पीटलेTION ऐस्पा मारे दोहरा क्या नाम पाड़ा गया कि वहाँ क्या करने है कि कहाँ पे होस्पिटल है ये अटना रोड पह वीडियी अगी डॉक्टर अविचल की माने तो अगर आशा बहुएं इस मामले में दोशी पाई जाती हैं और इस पश्टी करण नहीं दे पाती हैं तो सभी के खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी ये खबर हमारे समवादाता खुर्शीद खान राजु के साथ कपिल पूरवाल ने कवर की है